पाठ ग्यारह नर हो ना निराश करो मन को नर हो ना निराश करो मन को कुछ काम करो कुछ काम करो जग में रह कर कुछ नाम करो यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो समझो जिसमें यह व्यर्थ ना हो कुछ तो उप्युक्त करो मन को नर हो ना निराश करो मन को नर हो ना निराश करो मन को समलो के सुयोग न जाए चला कब व्यर्थ हुआ सदुपाए भला समझो जगो ना निराश अपना पत आप प्रशस्त करो अपना अखिलेश्वर है अब लंबन को नर हो ना निराश करो मन को रभू ने तुझको करदान दिये सब वांचित बस दूविधान किये तुम ताप्त करो उनको न आहो फिर है किसका यह दोश आहो समझो ना अलब्य किसी धन को नर हो ना निराश करो मन को नर हो ना निराश करो मन को नर हो ना निराश करो मन को